Hello everyone, welcome back to kavish academy. यहाँ पे हम बात करेंगे BHU MSc Zoology 2020 की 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 ओके, ओनली की बता रही हूँ, क्वेश्चन को एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ। तो आ, ये जो की है ये ऑफिशियल नहीं है, आपको पता है ऑफिशियल की अभी टू वीक बाद में आएगी। तो जब तक आप इस की का यूज़ कर सकते हो तो वो वो भी है कि ये आ, मैं ये नहीं बोलूँगी आपको कि ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है, है ना। आ, थोड़ा बहुत क्वेश्चन आंसर ऊपर नीचे हो भी सकते हैं, बट मेरे साइड से ये आपका मैं आपको आंसर बता देती हूँ। ओके, तो यहाँ पे ये जो पेपर लिया मैंने, आ, ये किसी स्टूडेंट ने मुझे जीमेल मेल किया था, ओके, एंड टेलीग्राम ग्रुप पे भी सेंड किया था। तो वो ये जिसका ऑफलाइन पेपर हुआ था, तो तो ये ऑफलाइन पेपर का फ़ोटोज़ है। ओके, सो यहाँ पे ये जो पेपर है ये सेट थ्री है, ट्वेंटी पी टू सिक्सटीन, ये आप देख लेना अपने हिसाब से जो भी है। तो आप क्या करना, एक कॉपी एंड पेन ले लो। ओके, तो उसके अंदर वन ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, तो यहाँ पे मैं one two forty questions discuss करूँगी। जो भी आपका करेक्ट होता है आंसर उसमें आप प्लस थ्री ऐड कर लेना, एंड जो आपका रॉन्ग होता है उसके सामने आप minus three minus one add कर लेना। ओके, तो ऐसे करके आप अपने क्वेश्चंस को, क्वेश्चन नंबर को आप चेक कर लेना कौन सा राइट है कौन सा रॉन्ग है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है, which which one of the precursor of the synthesis of sterol. तो जो स्टेरॉइड आपको मैंने बताया था, जो स्टेरॉइड हार्मोन है उसका प्रिकर्सर कोलेस्ट्रॉल होता है। ओके, तो आपका जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है यहाँ पे correct, wait, option number first correct है। ओके, now second हम देखते हैं, the double standard DNA assume helix conformation but double standard DNA sorry RNA make non helical stem like structure which is due to presence of. ये किसकी वजह से होता है? ये होता है two H in ribo ribose of RNA. Okay, तो ऑप्शन नंबर सेकंड है आपका करेक्ट यहाँ पे। Now which of the which of the polymerase synthesize in polynucleotide chain is in a template independent manner. तो टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मीन्स को टेम्पलेट की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये तो अगेन बहुत uh, बहुत इजी क्वेश्चन है ना, लास्ट ईयर के पेपर में आ रखा है एज it is line. तो ये आपका है पॉली ए पॉलीमरेज। तो एमआरएनए के पीछे यहाँ पे पॉली ए पॉली ए लगता है, तो उसको किसी सामने डीएनए की वो जो भी है टेम्पलेट की ज़रूरत नहीं होती है। ओके, वो इंडिपेंडेंट मैनर में होता है। तो टेम्पलेट इंडिपेंडेंट पूछा गया, ऑप्शन नंबर फोर्थ है आपका correct. Now question number four, which one of the which one represent correct structure of the five prime five prime cap of the mRNA. तो यहाँ पे क्या होता है कि like mRNA, okay, mRNA के यहाँ पे ये जो ये वाला एरिया होता है that is a three prime, जहाँ पे पॉली ए टेल लगती है, ये वाला एरिया इसका फाइव प्राइम फाइव प्राइम है। अब यहाँ पे उसको बचने के लिए यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे कैपिंग लगाई जाती है, और कैपिंग आपको पता है सेवन मिथाइल ग्वानिन की लगती है। वेट, तो यहाँ पे क्या होता है, जब जी जब जी होता है वो पी फॉस्फेट एंड इसका दो फॉस्फेट, इसकी जो लास्ट वाला जो फॉस्फेट है, ओके, तो यहाँ पे जो, यहाँ पे जो बॉन्ड बनता है, ये कैपिंग वाला एरिया है, यहाँ पे जो बॉन्ड बनता है डायस्टर बॉन्ड बनता है, ओके, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, तो इसका ये फाइव प्राइम एंड होता है एंड इसका भी ये फाइव प्राइम, तो ऑल ओवर फाइव टू फाइव प्राइम यहाँ पे बॉन्डिंग बनती है। तो ये दे रखा है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंदर, okay, G M five prime five prime M R N A, तो दोनों के फाइव प्राइम फाइव प्राइम के जो बॉन्ड होता है that is a phosphodiester bond. ये क्वेश्चन भी अगेन रिपीटेटिव है, सो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका correct. Now question number next, promoter of a gene reported in a, uh, in reported to the present at a five prime, uh, minus five twenty five position, that mean the sequence is located at. तो यहाँ पे प्रमोटर है, तो प्रमोटर के आगे क्या होगा, है ना, that is the upstream region from the transcript site. So option number second है correct. Now question number next, which of the, which of the event is likely protect the host DNA from the E coli digestion. ये भी रिपीटेटिव है, तो वही है कि उसमें क्या होगा, methylation of the recognise site on the DNA. So option number first है आपका करेक्ट, ये तो हंड्रेड परसेंट करेक्ट ही है ना। Now question number seven, again Hardy Weinberg principle के बारे में आ गया है ना। तो यहाँ पे क्या है, the frequency of two alleles in a gene, A आपका दे रखा है, ए की वैल्यू दे रखी है, वेट, ए की वैल्यू आपका दे रखी है zero point nineteen, B small A की दे रखी है आपकी zero point eighty one. Assume the population of the Hardy Weinberg equilibrium, the percentage of heterozygous, heterozygous का परसेंटेज कैसे निकालते हैं आपको पता है, देखो ए स्क्वायर प्लस ऐसे पी स्क्वायर मानो ना, P square plus two P Q plus Q square is equal to one, ये आपका हार्डी विनबर्ग का लो है, है ना। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, heterozygous, heterozygous means two P Q की पूछा गया है, तो टू पी क्यू एंड और दूसरा क्या पूछा गया यहाँ पे, recessive homozygous means Q square that is the zero point eight one. तो कैसे करेंगे आप, आप करोगे two into zero point nineteen into zero point eighty one, okay. तब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा that is the approx thirty point means zero point thirty तक आएगा, okay, zero point thirty seventy five तक आएगा। तो इसको हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो परसेंटेज में जब हम कन्वर्ट करेंगे वापस इसको मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, तो आपका आएगा थर्टी पॉइंट सेवेंटी फाइव। तो श्योर सी बात है फिफ्टी से ऊपर होता है मीन्स हम इसको थर्टी वन परसेंट मानते हैं, है ना। जब भी कोई चीज़ फिफ्टी से ऊपर होती है उसको थर्टी वन परसेंट मानते हैं, तो थर्टी वन परसेंट तो ये हो गया ना। दूसरा हम निकालेंगे रिसेसिव होमोजाइगस, रिसेसिव कैसे निकालेंगे, उसका करेंगे हम ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर कितना होगा, eighty one into eighty one point eighty one into eighty one that is sixty one, sixty five point sixty one, okay. तो सिक्सटी वन है मीन्स फिफ्टी से ऊपर है मीन्स हम बोलेंगे इसको सिक्सटी सिक्स परसेंट, ओके। तो ऑल ओवर यही है कि यहाँ पे इसको ऐसे करना है, परसेंटेज में कैलकुलेट करने के लिए इंटू हंड्रेड करना है एंड उसका क्या है क्यू स्क्वायर इंटू हंड्रेड, तो आप निकल निकालोगे तो thirty one percent and sixty six percent आपका निकलेगा। सो ऑप्शन नंबर सेकेंड है आपका correct. Now trinomial expression of the Hardy Weinberg equilibrium for the three allele will be, तो यहाँ पे क्या दे रखा है, थ्री अलील्स के बारे में दे रखा है ना, तो थ्री अलील के दे रखा है तो वही है कि टू अलील्स का फॉर्मूला मैंने आपको बता रखा था। क्या बता रखा था? P plus Q is equal to square, इसकी पावर स्क्वायर, दैट इज द, अभी बताया P square plus two P Q plus Q square. ये कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था। अगर ये इसका ये होता है तो थ्री, टू अलील्स का ये होता है तो थ्री अलील्स का मीन्स तीन अलील ले लो आप, like P plus Q plus R हो गया, तीसरा अलील उसका स्क्वायर कर लो, उसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, उसका सॉल्व करोगे आपका आएगा ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा, है ना। सो ऑप्शन नंबर थर्ड है correct. Now question number 9, Uh, the strength of selection in the expression of the coefficient selection as if the contribute of the favor genotype is taken to be 1, the contribution of the genotype select, uh, selected against will be. तो वही है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, that is W is equal to S minus one. तो ओके मीन्स एक होता है नॉर्मल आप देखते हैं तो S is equal to one minus W. Okay, तो ये डब्ल्यू इधर गया मीन्स आपका क्या होगा, S is equal to S minus one. So option number fourth है आपका करेक्ट। ओके वेट, यहाँ पे क्या है देखो एक सेकेंड, यहाँ पे क्या है S is equal to, S is equal to one minus W होता है, तो ये एस इधर जाएगा डब्ल्यू इधर आएगा, मीन्स आपका क्या होगा, आपका होगा वन माइनस एस हो जाएगा। ओके, क्योंकि डब्ल्यू इधर गया और ये एस इधर आया तो वन माइनस, तो ऑप्शन नंबर थर्ड है आपका करेक्ट है ना, third. Next question number 10, इसमें index fossils are best explain by, तो ये आपका है, आपका ऑप्शन नंबर 10 का है 2 है ना। नाउ इसके अंदर 11 के अंदर आपका क्या है, 10 की पावर 5, 10 की power minus six, the number of gametes carry a newly mutate allele of at the any particular locus will be. तो वही है कि 10 की पावर माइनस फाइव, इसका मीन्स क्या हुआ, 10 की पावर माइनस फाइव को क्या लिखते हैं हम, 10 की पावर माइनस फाइव को क्या लिखते हैं, वन अपॉन वन एक वन टू थ्री फोर फाइव ये लिखेंगे। ओके, तो यही होता है कि वन इन वन, ये रहा ना, ऑप्शन नंबर 1 में दे रखा है। सो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका correct. Now question number 12, what type of cleavage pattern observe in frog embryo. तो फ्रॉग एम्ब्रियो में कौन, कौन सा क्लीवेज पैटर्न होता है, तो फ्रॉग एम्ब्रियो के अंदर ये क्या है, क्वेश्चन नंबर 12 है, होलो, होलोब्लास्टिक अनइक्वल क्लीवेज है, ये भी क्वेश्चन रिपीटेटिव है, है ना, आपको बता रखा था रेडियल क्लीवेज होता है। सो ऑप्शन नंबर सेकंड है आपका correct, that is the radial. Question number 30, which of the following best describe morphallactic type of regeneration, ये भी क्वेश्चन रिपीटेटिव है, है ना। इस क्वेश्चन का ये क्या है, थर्टीन, थर्टीन का आपका 1 है correct. Okay, now question number 14, ये क्वेश्चन को एज इट इज रिपीटेड है, है ना, same to line. Which of the following explain involution a type of movement during the gastrulation. तो कैसा होता है, that is the inward movement expanding outer layer of the spread over the internal surface of the remaining external cells. Option number fourth है आपका correct. Now question number 15, during gastrulation in Xenopus the blastocoel, तो वही है, that is the option number fourth. Okay, now question number 16, between, uh, fert-, between fertilization the first cleavage division actin filament pull the cytoplasm of the frog toward the point of sperm entry. तो वही मैंने आपको बोला था कि फर्टिलाइजेशन वाला टॉपिक अच्छे से लर्न कर लेना है ना, तो वो आपका होगा। आफ्टर फर्टिलाइजेशन का क्या प्रोसेस होता है वो भी। ओके, तो यहाँ पे कॉर्टिकल रोटेशन होगा। सो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 17, uh, a fat map. तो जो फैट मैप है, फैट मैप का यहाँ पे जो आंसर है that is the option number third. Okay, track the differential part, uh, pathway of the cell और group of cell. So option number third है आपका correct. Uh, eusocial organization is found in all species. मैंने आपको बोला था you social, social, ये सारे एनिमल्स की ऑर्गेनिजम्स की एग्जांपल लर्न कर लेना है ना। इसका जो आंसर है that is option number first, ant and termite. Question number next, यहाँ पे, यहाँ पे एंगोस्टिक बिहेवियर पैटर्न पूछा गया है। तो ये जो बिहेवियर पैटर्न होता है वो मीन्स क्या होता है कि दो सेम स्पीसीज के साथ में होता है ना, जब दो सेम स्पीसीज आपस में कंपटीशन करती है, लाइक फूड के लिए कर सकती है, मेटिंग पार्टनर के लिए कर सकती है, तो यहाँ पे कंपटीशन होता है ना दो सेम स्पीसीज। बट ध्यान रखना इन दोनों में कंपटीशन होता है तो किसी को मीन्स डेथ तक नौबत नहीं आती, मीन्स मारता नहीं है पूरा, ओनली फाइट करते हैं। तो यहाँ पे दो सेम स्पीसीज के बीच में हो रहा है, means dog, dog and mouse different species, owl and sparrow different है, डॉग एंड माउस भी डिफरेंट है। यहाँ पे सेम स्पीसीज ये रहा fourth. Okay, so option number fourth है आपका correct. Now question number 20, which of the following can be considered territory. तो यहाँ पे क्या होता है कि इसको किसको क्या बोलते हैं, इसका मीन क्या होता है कि जो ऑर्गेनिज्म है वो अपने एरिया में रहेगा, साथ ही साथ उस एरिया के अंदर डिफेंस भी करेगा। ओके, डिफेंस भी कर सकता है, उस एरिया में रहेगा भी। सो ऑप्शन नंबर डिफेंस और रहना दोनों होता है। सो ऑप्शन नंबर फोर्थ है आपका correct, the area which exclusively occupied and defend by a single animal और a group. Okay, now question number 21, the pheromones is a chemical, chemical. तो श्योर से बात है फेरोमोन्स आपकी बॉडी से बाहर सीक्रेट होता है। So option number X, uh, internal, ये तो इंटरनल होगा, इन दोनों इनकरेक्ट हो गए। फिर क्या है, क्यों सीक्रेट होता है, क्योंकि या तो कम्युनिकेशन करने के लिए या फिर अपने सेम स्पीसीज से कम्युनिकेट करने के लिए। सो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड होगा correct. Okay, now question number 22, uh, inclusive fitness refer to the fitness of the individuals, uh, taken account the co-, consequence of the actions. तो यहाँ पे जो आंसर है that is the option number third. Okay, uh, on both, uh, on both its individuals reproduce as well as individuals who whom it genetically related. Okay, so option number third है करेक्ट। ये भी नॉट श्योर है, सो उसको एक बार चेक कर लेना।
Now question number 23, uh, the savanna grass, uh, grassland ecosystem is characterized by, तो वही है कि यहाँ पे फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड का दोनों का मिक्सअप होता है। ओके, सो ऑप्शन नंबर फोर्थ है आपका करेक्ट। Now ecotone और transition zone have a specific diversity, ये तो मैंने बहुत अच्छे से बता रखा था कि दो, दो इकोसिस्टम होते हैं, दो अलग-अलग होते हैं, है ना, इन दोनों के बीच में जो एरिया होता है that is a transition zone, ecotone बोलते हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी होती है। ओके, तो यहाँ पे जो greater, greater than the adjacent communities, option number third है आपका करेक्ट। 24 का थर्ड है आपका करेक्ट। ओके, now question number 25, uh, tracing and the contour boundaries as, uh, assist in, तो यहाँ पे ये थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है क्योंकि दोनों के लिए होता है soil conservation and water conservation, है ना, बट मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर आपका सेकंड होगा। Okay, now question number next, faucet asset are you, uh, useful in reducing loss of, तो वही है कि वाटर का है आपका, तो यहाँ पे इसको ऐसे देख सकते हैं कि देखो कि पिछले वाले में कंफ्यूज था तो वाटर हुआ तो आगे वाले में वाटर है, सो ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर्थ, अ, थर्ड होगा correct. Okay, now in situ conservation can be done by, तो ये चीज़ मैंने आपको बोली थी कि इन सीटू के एग्जाम्पल और एक्स सीटू के एग्जाम्पल आप लर्न कर लेना क्या क्या होते हैं, है ना, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ है यहाँ पे correct. Okay, now question number 28, threat are to biodiversity are, तो वही है कि आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा आपका correct. Okay, now question number next, ये तो क्वेश्चन तो बहुत ज़्यादा पूछा गया था, है ना, एंड ये भी आपको मैंने अच्छे से बोला था कि वो सीक्वेंस आप लर्न कर लेना। तो यहाँ पे ऑर्डर है, ऑर्डर किसके बीच में होता है, ऑर्डर होता है आपके क्लास एंड फैमिली के बीच में, है ना। सो ट्वेंटी एट का, 28 का आपका थर्ड है करेक्ट। ओके, सॉरी 29 का, 29 का थर्ड है करेक्ट। Now 30 का क्या है आपका साइंटिफिक नेम का कंटेन इंफॉर्मेशन अबाउट it, तो यही एज it is same आया है, ये आपका genus and species option number second है correct. Now question number 31, dichotomous key use for, तो ये मैंने आपको बोला था कि लैब में हम भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, आप जब लैब में वर्क करोगे मैम एमएससी के अंदर तो आपको डाइकोटोमस की दी जाएगी, आ, उस ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है। सो ऑप्शन नंबर सेकंड है correct. Now question number 32, biological species concept emphasize, ये तो, अ, बहुत रिपीटेटिव है ना, आपको अच्छे से मैंने आपको बोला था, अ, रिप्रोडक्टिव, अ, रिलेशनशिप पता था। सो ऑप्शन नंबर फोर्थ है आपका correct. Question number 33, question number 33, taxonomy level that concern with characterize and naming of the species, है ना, सेम रिपीटेटिव है। मैंने आपको क्या बोला, अगर नेमिंग एंड स्पीसीज नेमिंग आया आपको तो आंख बंद करके अल्फा लिखना, अगर लेवल आपका पूछे तो बीटा करना, एंड एवोल्यूशन का पूछे तो गामा करना, है ना। तो ये क्वेश्चन अगर मेरे, अ, स्टूडेंट को पता है तो वो पक्का 100% यहाँ पे अल्फा करके आए होंगे। सो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका करेक्ट। एनर्जी refer to. तो यहाँ पे ये क्या होता है कि क्या होता है कि फॉरेन पार्टिकल आता है उससे फाइट करने की कैपेबिलिटी नहीं रहती है, मीन्स एंटीजन को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता है। तो ऑल ओवर यहाँ पे अनरिस्पॉन्सिव टू एंटीजन है ना, फॉरेन पार्टिकल एंटीजन ही मानो आप। सो ऑप्शन नंबर थर्ड है आपका correct. Now which which organ is responsible for development of mature T R N A? Sure से बात thymus. Now the immunoglobulin that can be transfer across the placenta through across the placenta to immunity of to foetus. तो आपको पता है कि ऐसी कौन सी इम्यूनोग्लोबिन है, मैंने आपको बोला था इनके बारे में थोड़ा थोड़ा कैरेक्टर आप देख लेना है ना। तो आईजीजी होता है वो फीटस से, फीटस मीन्स मदर से फीटस तक ट्रांसफ़र हो सकता है ना प्लेसेंटा के थ्रू। एंड ध्यान रखना सारी आईजीजी होती है बट उसके अंदर जो आईजीजी टू आई जी टू होती है वो ट्रांसफ़र नहीं होती है। एक्सेप्शन होता है हर जगह, बट वही है कि मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर देखेंगे तो आईजीजी आपका होगा correct answer. Okay, now question number next, question number thirty seven. Thirty seven क्या है? Somatic recombination in immunoglobulin gene account for, sure सी बात antigen antibody diversity. Now question number 38, the most important cell type associate with acquired immunity of the body. Question repetitive है, lymphocyte. Now 39, uh, identify which of the listed not parasite and eco, uh, ectoparasite. Ecto means body के बाहर रहती है, एंडो मीन्स बॉडी के अंदर, तो एक्टोपैरासाइट नहीं है, कौन सा नहीं है? माइल्ड स्टिक फ्लियर्स, ये आपको पता है एक्टोपैरासाइट बॉडी के बाहर होती है। So option number round form है आपका correct. Okay, now black water fever special manifestation of malaria is cause by. ये क्वेश्चन वैसे रिपीटेटिव नहीं है बट मैंने अपनी स्लाइड के अंदर समझा रखा है कि यहाँ पे जो फैल्सीपैरम है वो ब्लैक वाटर फीवर होता है, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर आपका फोर्टी का होगा फर्स्ट। ओके, तो यहाँ पे मैंने आपको टोटल फोर्टी क्वेश्चंस डिस्कस किए। तो मेरे जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसके अंदर मैं नेक्स्ट फोर्टी क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगी। ऑल ओवर आज आज मैं आपका पूरा पेपर सॉल्व करवा दूंगी। ओके, फोर्टी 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 मीन्स total तीन पार्ट होंगे। फिर लास्ट पार्ट के अंदर आप सब अपने मार्क्स कैलकुलेट करना। ओके, एंड मुझे कमेंट में बताना कि आपका क्या, आ, आपका क्या लेवल रहा है। ओके, तो अगेन मैं बोल रही हूँ ये ऑफिशियल की नहीं है, ऑफिशियल की का थोड़ा वेट करो। ओके, दो टू वीक्स में आ जाएगी। वैसे 2019, 18, 17 इतने पेपर सॉल्व कराए, वहाँ पे मुझे कोई भी ऑफिशियल की नहीं मिली है, बट अभी बोल रहे हैं कि ये ऑनलाइन पेपर है तो मे भी ऑफिशियल की आएगी, है ना। आप भी मेरे स्टूडेंट हो तो कोई ना कोई मुझे ऑफिशियल की सेंड कर ही देगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के अंदर। सो, यहाँ तक इतना ही। Okay, so thank you so much for watching my video. Bye bye, take.